नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। वक्त हो गया है Rajdharm का। Rajdharm में आज बात होगी गणपति विसर्जन पर पत्थर वाली साजिश की। किसने कर्नाटक के मांड्या में जुलूस पर पत्थर बरसाए? आगजनी की तोड़फोड़ की स्क्रिप्ट आखिर किसने लिखी? साथ ही आपको आज मंगेश एनकाउंटर का पूरा सच दिखाऊंगी, सबूत के साथ बताऊंगी कि जिस mangesh yadav का लूट कांड में एनकाउंटर हुआ, उसकी जाति को लेकर अखिलेश यादव जो सवाल उठा रहे हैं, उसके पीछे का सच क्या है। लूट कांड में जो ज्यादा माल बरामद हुआ वो किसका है। साथ ही सीजेआई की गणपति पूजा को लेकर जो देश में पॉलिटिक्स हो रही है उसकी बात भी होगी यहीं Rajdharm में। लेकिन सबसे पहले बात होगी मंगेश एनकाउंटर की। उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर चौदह दिन पहले जहां एक ज्वेलरी शॉप में लूट हुई थी। लूटकांड के बाद यूपीएसटीएफ एक्टिव हुई और उस मामले में दो बार एनकाउंटर हुआ। पहला एनकाउंटर तीन सितंबर को हुआ जब तीन बदमाशों को गिरफ्तार किया गया। इनके पांव में गोली मारी गई। इसके ठीक दो दिन के बाद एक और एनकाउंटर हुआ जिसमें mangesh yadav नाम का एक डकैत मारा गया। mangesh yadav के एनकाउंटर के बाद समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने सवाल उठा दिए। उन्होंने कहा कि जाति को लेकर एनकाउंटर किया गया। फिर लूट के माल को लेकर सवाल उठाया गया, पूछा कि लूट का माल कहां गया। अब अखिलेश यादव के इन सवालों का जवाब भी मिल चुका है। यूपी पुलिस ने एक एक सबूत आज पब्लिक के सामने रख दिए। सुल्तानपुर ज्वेलरी शॉप में डकैती का एक CCTV Footage आप पहले ही देख चुके हैं, लेकिन आज जो सबूत यूपी पुलिस ने दिए हैं, जो खुलासा यूपी पुलिस ने किया है, वो मैं आपके सामने रखती हूं। जरा देखिए इस वीडियो को। ये वीडियो अट्ठाईस अगस्त का है जब ज्वेलरी शॉप में लूट हुई थी। ज्वेलरी शॉप में एक एक करके पांच बदमाश दाखिल हुए थे। एक का नाम mangesh yadav है। हमने पॉइंट करके आपको दिखा दिया है mangesh yadav कौन है। ये देखिए, नीली शर्ट में जो शख्स दिखाई दे रहा है वो कोई और नहीं बल्कि mangesh yadav है। जो पांच सितंबर को एनकाउंटर में मारा गया वही mangesh yadav. अब पूजा पाठ करने के लिए तो mangesh yadav यहां पर आया नहीं था, वो तो लूट में शामिल था, साफ दिखाई दे रहा है। यूपी पुलिस का दावा यह है कि दुकान के अंदर जो पांच बदमाश दाखिल हुए थे उसमें mangesh yadav के अलावा फुरकान, अरबाज, अंकित यादव और अनुज प्रताप सिंह था। आप CCTV video में देख रहे हैं कि कैसे बदमाश हथियार के बल पर दुकानदार सोना चांदी सब कुछ एक थैले में भर रहे हैं और फिर यहां से लूट के बाद भाग जाते हैं।
यूपी पुलिस ने इन आरोपियों की तस्वीर जारी की। इसमें सभी डकैतों के नाम भी लिखे। पुलिस ने इस वीडियो के जरिए उन लोगों को जवाब दिया जो mangesh yadav के लिए कह रहे थे कि ये तो लूट में शामिल था ही नहीं, दरअसल उसकी जाति की वजह से उसे उठाया गया था और एनकाउंटर कर दिया गया। यूपी पुलिस और मुख्यमंत्री के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था उसकी सच्चाई आज यूपी पुलिस ने सबके सामने रखी।
इस घटना को कारित करने के लिए दो मोटरसाइकिल्स को जौनपुर से चोरी किया गया था। इसमें चोरी करने की योजना mangesh yadav की थी। चोरी में यह व्यक्ति शामिल था। साथ ही अजय उर्फ डीएम भी इस चोरी में शामिल थे। वो उस दुकान के अंदर घुसे थे। वो थे फुरकान, अनुज प्रताप सिंह, अरबाज, mangesh yadav और अंकित यादव और शेखर। इनके साथ अरबाज द्वारा लाया गया एक अज्ञात व्यक्ति भी है जिसका नाम अभी तक क्लियर नहीं हुआ है।
यूपी पुलिस ने लूटकांड के एक और सबूत को सबके सामने रखा। पुलिस ने इसके लिए एक और CCTV Footage जारी किया। सीसीटीवी में बताया जा रहा है कि लूट की वारदात के बाद डकैतों ने बोलेरो गाड़ी का इस्तेमाल किया था। ये बोलेरो रायबरेली के एक पेट्रोल पंप पर डीजल भरवाते हुए देखा गया। इसमें दिख रहा है कि आरोपी त्रिभुवन रायबरेली में बोलेरो में डीजल भरवा रहा है। यूपी पुलिस ने लूटकांड में एक और बड़ा सबूत सामने रखा। यूपी पुलिस का कहना है कि लूटकांड में दो बार रेकी गई गई थी। इसमें फुटेज भी पुलिस के पास है। तेरह अगस्त को जो रेकी की गई उसमें फुटेज के आधार पर ही मौके पर विपिन और सचिन को देखा गया। इससे पहले वाली रेकी में लोकेशन के आधार पर यह पता चला कि दो मोटरसाइकिल का इस्तेमाल किया गया। घटना में ये दोनों मोटरसाइकिल जौनपुर से चोरी की गई थी। उसका भी फुटेज सामने आ चुका है और इसके आधार पर अभियुक्त की पहचान भी की गई। कहानी यही खत्म नहीं होती है। इसके बाद लूटकांड में शामिल बोलेरो जिस व्यक्ति की थी उसे भी दो तारीख की मुठभेड़ में सुल्तानपुर पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इनका नाम था सचिन उर्फ पुष्पेंद्र डब्लू। सुल्तानपुर में लूट की घटना के बाद भागने के लिए बोलेरो गाड़ी में अभियुक्त त्रिभुवन रायबरेली में डीजल भरवाते हुए जब पाया गया तो उसकी भी देखिए तस्वीर। दुकान की बकायदा विपिन सिंह रेकी कर रहा है। यूपी पुलिस के मुताबिक 28 अगस्त को बारह बजकर पंद्रह मिनट पर mangesh yadav अपने साथियों के साथ सुल्तानपुर के ज्वेलरी शोरूम में लूट के लिए पहुंचा, जबकि मंगेश के परिजनों का दावा क्या था आप जरा याद करिए। वो ये कह रहे थे कि 28 अगस्त को सुबह 10 बजे से लेकर दोपहर 2 बजे तक मंगेश अपनी बहन के साथ था। अब कोई उनसे सवाल पूछे कि ये सच था या झूठ, क्योंकि CCTV Footage में मंगेश दिख रहा है, लूट करता हुआ दिखाई दे रहा है।
और परिवार वाले क्या दावा कर रहे थे कि उस दिन मंगेश अपनी बहन के स्कूल में फीस जमा करवाने के लिए गया था, इसलिए वो अपनी बहन के साथ था। वो लूट की घटना में आखिर कैसे शामिल हो सकता है? यूपी पुलिस ने इसलिए एक और सबूत जारी किया। यूपी पुलिस मंगेश की बहन का वीडियो जारी कर रही है और इसमें वो ये साफ-साफ कह रही है कि mangesh yadav दो महीने से दरअसल घर पर आया ही नहीं था।
हाँ जौनपुर।
अच्छा, कै भाई है आपका?
एक ही।
क्या नाम है?
mangesh yadav.
mangesh yadav.
हाँ।
कहाँ रहते हैं वो?
मुंबई।
मुंबई हैं।
हाँ।
कितने दिन से?
दो महीने।
दो महीने से। घर नहीं आए?
नहीं, अभी नहीं।
आपने सुना mangesh yadav की बहन पुलिसकर्मी को ये बता रही है कि वो मुंबई में रहता है, यानी कि जो थ्योरी दी जा रही थी वारदात वाले दिन को लेकर कि मंगेश घर पर था, अपनी बहन के साथ था, उसे स्कूल की फीस जमा करानी थी, इस थ्योरी में दम दिखाई नहीं देता। इसके लिए यूपी पुलिस ने अब एक और वीडियो जारी किया जिसमें मंगेश की मां ये बता रही है कि मंगेश दो तीन महीने से खाने कमाने के लिए मुंबई गया हुआ था।
यहाँ नहीं है। तुम्हारा नाम क्या है?
हमारा नाम प्रिंस यादव है।
प्रिंस यादव।
प्रिंसी यादव।
प्रिंसी यादव। क्या लगती हो मंगेश के?
उनकी बहन है।
मंगेश कई बार जेल गए हैं?
सर दो बार।
दो बार। कहाँ से?
सर जौनपुर से एक बार, एक बार सुल्तानपुर।
अच्छा,
वो खाए कमाए के यहाँ सहारे हैं।
कितने दिन से गए हैं बाहर?
अरे होगी दो तीन महीने।
दो तीन महीने से।
हाँ।
हाँ सर, यहाँ पे नहीं है।
ठीक। शादी हुआ है उसका?
नहीं शादी नहीं।
कै लड़के हैं आपके?
एक ही बस बहन है।
एक।
एक ही लड़का है।
एक डकैती है, तीन CCTV Footage है, कई सारे बयानात हैं और सबूत भी हैं। अखिलेश यादव लेकिन कह रहे हैं कि सात सितंबर को लूट के शिकार ज्वेलर का एक वीडियो जो कि सोशल मीडिया पर वो पोस्ट करते हैं, वो ये कहते हैं कि पुलिस की बरामदगी ही गलत है। अखिलेश यादव ने पोस्ट करके ये लिखा था कि लुटेरों की जो ये चोरी थी वो माल आखिर किसने लूट लिया, क्योंकि पुलिस ने सारा लूट का माल तो अभी तक ज्वेलर को लौटाया ही नहीं है। क्या कहा जा रहा था वो मैं आपको दिखा देती हूँ। पुलिस को डकैती के मास्टरमाइंड विपिन सिंह के घर से सवा किलो सोना, बीस किलो चांदी, सैंतालीस हजार कैश बरामद हुआ है। डकैती का मास्टरमाइंड विपिन सिंह कितना खतरनाक अपराधी है, इसका खुलासा भी आज पुलिस ने किया।
इस घटना को अंजाम देने वाला जो गैंग लीडर था उसका नाम विपिन सिंह है। विपिन सिंह द्वारा पाँच तीन सत्रह को थाना चौक जनपद लखनऊ में मुकुंद ज्वेलर्स के यहाँ भी जो एक दुस्साहसिक डकैती घटना हुई थी उसका भी लीडर यही था। और साथ ही 2023 में इसी प्रकार की घटना गुजरात में सूरत सिटी में एक ज्वेलर के यहाँ की गई थी, उसमें भी ये विपिन सिंह का एज गैंग लीडर नाम प्रकाश में आया था और ये काफ़ी समय तक जेल में रहा।
अब मैं आपको सुल्तानपुर में हुई डकैती की पूरी टाइमलाइन बताती हूँ। 28 अगस्त को सुल्तानपुर के ज्वेलरी शोरूम में डेढ़ करोड़ की लूट की खबर आई। 29 अगस्त को मास्टरमाइंड विपिन सिंह ने इस पूरे मामले में सरेंडर कर दिया और इसी को लेकर अखिलेश यादव ने इल्जाम लगाया कि पुलिस ने, क्योंकि इसका नाम विपिन सिंह था इसलिए इसको सरेंडर करवा दिया, पहले से इतला कर दी। 3 सितंबर को एनकाउंटर के बाद पुलिस ने 3 बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया और 5 सितंबर को पुलिस के साथ एनकाउंटर में mangesh yadav मारा गया। आरोप यह है कि mangesh yadav को जानबूझ करके इस मामले में फंसाया गया और मारा गया। 11 सितंबर को 4 आरोपी जो कि इस पूरे मामले में जो लूटा गया था सामान है, क्योंकि करोड़ों का माल था, इसमें 4 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया और लूट का माल भी बरामद कर लिया गया। लेकिन कहा यह गया कि जितना माल लूटा हुआ था उतनी बरामदगी नहीं हुई। अखिलेश यादव की सोशल मीडिया टाइमलाइन भी अब मैं आपके सामने रखती हूँ। सोशल मीडिया एक्स पर जो उन्होंने टाइमलाइन जो उन्होंने पोस्ट किया वो सीधा सीधा ये इशारा कर रहा था कि दरअसल यूपी पुलिस तो फर्जी एनकाउंटर कर रही है। लेकिन पहले आप देखिए सुल्तानपुर डकैती लूट में जो बरामदगी हुई और जो लूटा गया वो कितना था। 28 अगस्त को दुकानदार ने दावा किया कि 1.5 करोड़ की लूट हो गई है। 7 सितंबर को अखिलेश यादव ने यह सवाल पूछा कि लुटेरे पकड़े गए तो फिर लूट का माल कहाँ गया, लूट का माल किसके जेब में चला गया। यानी कि सीधा सीधा वो आरोप लगाने की कोशिश कर रहे थे कि करप्शन है भैया और ये पैसा जो है वो किसी और की जेब में चला गया है। 11 सितंबर को बरामदगी हुई और 2.25 करोड़ का माल बरामद कर लिया गया, यानी कि 1.5 करोड़ का लूटा गया था और 2.25 करोड़ का माल मिला है। ये एक्स्ट्रा माल कहां से आया? अखिलेश यादव की सोशल मीडिया की मैं बात कर रही हूं और उनके टाइमलाइन और उनके आरोपों पर आप गौर करें तो mangesh yadav के एनकाउंटर के बाद से अखिलेश यादव लगातार योगी सरकार को अपने निशाने पर ले रही हैं, सरकार पर फर्जी एनकाउंटर का आरोप लगा रही हैं। यूपी पुलिस के आला अधिकारियों की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अखिलेश यादव ने लखनऊ में फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। सबूतों के सामने आने के बाद भी वो अपना पुराना नैरेटिव ही सेट कर रहे हैं। एनकाउंटर को पिछड़े, दलितों, अल्पसंख्यकों पर अन्याय बता रहे हैं।
एक हत्या की थी वहीं पर सुल्तानपुर में। और अभी जो झूठी कहानी पढ़ी जा रही है इनकाउंटर को लेकर के, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो न जानता हो कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में झूठे इनकाउंटर हो रहे हैं, हत्या की जा रही है। जो mangesh yadav की हत्या हुई है, गांव से लेकर के आसपास के लोग जानते हैं कि पुलिस रात में आई थी, उठा ले गई, पुलिस उठा करके ले गई एसटीएफ। और सोचिए कैसा दिमाग इनका, सरकार ने कैसी होशियारी दिखाई कि चप्पल में इनकाउंटर कर दिया। बताइए आप, अभी तक जितनी भी हत्याएं हुई हैं या इनकाउंटर हुए हैं, सबसे ज्यादा पीडीए परिवार के लोगों की हत्या की है सरकार ने। और भाजपा ने तो इतने इनकाउंटर किए हैं, उत्तर प्रदेश को फर्जी इनकाउंटर की राजधानी बना दी इन्होंने। जिसकी सोच नकारात्मक हो और जिसका दिल और दिमाग नकारात्मक हो, वो विनाश ही कर सकता है, विकास नहीं कर सकता। कौन है, किसको इनकाउंटर किया जाए, वो भी अधिकारी बैठ करके रणनीति बनाते हैं। सोचो, जो रात भर बैठ करके रणनीति बनाएंगे, उनसे क्या उम्मीद करोगे न्याय की आप। अभी कुछ नाम आए हैं तस्वीरों के साथ, अभी बहुत सारे नाम आना बाकी हैं, जिसमें बहुत जिम्मेदार अधिकारी भी हैं और भारतीय जनता पार्टी के बड़े-बड़े नेता और पदाधिकारी भी हैं।
हमारे सहयोगी रुचि कुमार इस खबर पर लाइव जुड़ गई हैं। रुचि, अखिलेश यादव बार बार पूछ रहे थे सोना कहाँ है, सोना कहाँ है। डेढ़ करोड़ की लूट हुई थी, सवा दो करोड़ का माल मिल गया है। अब भी पूछ रहे हैं, अब ये कह रहे हैं कि ये तो पीडीए के साथ अन्याय हो रहा है। mangesh yadav तस्वीर में दिखाई दे रहा है लूट की वारदात को अंजाम देते हुए, फिर भी वही नैरेटिव है।
देखिए, ये जो लूट की घटना थी, जो एक सीधी तरीका का अपराध था, उसमें बहुत ज़्यादा सियासत हो गई। विपक्ष ने इसको बड़ा मुद्दा बना दिया और क्योंकि mangesh yadav का परिवार कह रहा था कि मंगेश को पुलिस तीन दिन पहले एनकाउंटर के घर से उठा के ले गई है, तो अखिलेश यादव ने खासतौर से इसे बड़ा मुद्दा बनाया और कहा कि जाति देखकर जान ले ली गई। लेकिन अब जब पूरी लूट का के अपराधी पकड़े गए हैं, जो आरोपी थे वो पकड़े गए हैं, माल बरामद हो गया है। क्योंकि देखिए, इस पूरे मामले में हुआ ये कि अगर आप पुलिस वालों से बात करेंगे मीनाक्षी, उनका कहना था कि जो मुख्य आरोपी मास्टरमाइंड विपिन सिंह था, उसने बहुत अच्छी तरह प्लानिंग की थी इस पूरी लूट की। तो उसने जो लूट की थी वहाँ से वो भागा टेरी बाजार में जहाँ ये सराफा शॉप थी, लेकिन रास्ते में उसने किसी को बुला रखा था, लूट का माल सब उसको दे दिया और खुद जाके सरेंडर कर दिया। तो इसलिए पुलिस को ये लूट का माल बरामद करने में थोड़ा वक्त ज़रूर लगा।
लेकिन यूपी पुलिस ने जो आरोपी थे उनको भी पकड़ा और माल भी बरामद हो गया है, तो बड़ी कामयाबी हुई है। लेकिन अभी भी अखिलेश यादव इस पर सवाल उठा रहे हैं। उनका कहना है कि एनकाउंटर फर्जी था, स्लीपर में एनकाउंटर करने गए थे, तो यानी क्योंकि वो यादव था मंगेश, इसलिए इसको बड़ा सियासी मुद्दा यूपी में बनाया जा रहा है कि पीडीए पर योगी सरकार अत्याचार कर रही है, उनको गलत तरीके से फंसा रही है।
नहीं, लेकिन लेकिन रुचि ये कहाँ तक सही है? देखिए, ये उनकी सियासत को सूट करता हो, लेकिन अगर मैं उस डेटा को भी देखूं तो उस डेटा में भी अन्य जाति के लोग भी दिखाई दे रहे हैं।
अब आप भी समझ सकती हैं क्योंकि यूपी में अभी 10 सीटों पर उपचुनाव होने हैं।
अब अपराधी की जाति देखकर पुलिस एक्शन ले, क्या आ, ये तस्वीरें आप देखिए, मैं फिर दर्शकों के सामने तस्वीर रख देती हूँ। 28 अगस्त 2024 की ये तस्वीर है जिसमें लूट की वारदात लाइव दिखाई दे रही है। जितना सोना लूटा गया वो लूटा गया सोना, बल्कि उससे ज्यादा का लूटा गया सोना पकड़ा जा चुका है। कहा यह जाता है कि हमारा देश चार पिलर्स पर टिका हुआ है। ठीक उसी तरह जैसे कि किसी बिल्डिंग की मजबूती के लिए उसके पिलर्स का मजबूत होना बहुत जरूरी होता है, उसी तरह कहा जाता है कि देश में इन चार पिलर का मजबूत होना बहुत जरूरी है। अगर इन चार पिलर्स की बात करूं तो पहला पिलर तो हमारी कार्यपालिका है, यानी कि हमारी सरकार है। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री जिसके हेड है, वो पहला पिलर है। दूसरा पिलर है हमारी विधायिका, विधायिका यानी कि संसद, पार्लियामेंट, जहां पर बिल्स बनाए जाते हैं, पास किए जाते हैं। तीसरा है अदालतें, न्यायपालिका, और चौथा पिलर है मीडिया। इसमें से तीन पिलर को अक्सर गाली सुनने को मिलती है, चाहे वो कार्यपालिका हो जिसमें नरेंद्र मोदी इसके हिस्सा है, तो वहीं विपक्ष दिन रात पानी पी पी कर सरकार को कोसता रहता है। दूसरा, चुनाव आयोग जैसी एजेंसियां भी इसके दायरे में आती हैं जिनकी निष्पक्षता को लेकर बार-बार सवाल उठाए जाते रहते हैं। और मीडिया के एंकर्स से लेकर अखबारों से लेकर पत्रकारों पर कितने आक्षेप जाति को लेकर राहुल गांधी लगाते हैं, उसमें भी कौन सवर्ण है या दलित है या नहीं, ये तो आप भी सुन ही रहे होंगे। बार-बार सोशल मीडिया पर गालियां दी जाती हैं। अब तक जिस पर सवाल नहीं उठता था वो था देश की न्यायपालिका, देश की जुडिशरी। न्यायपालिका के हेड होते हैं chief justice of India, CJI. अब उन पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं, उन्हें भी कटघरे में खड़ा किया जा रहा है। चीफ जस्टिस पर सवाल एक वीडियो को लेकर उठाया जा रहा है। सबसे पहले मैं आपको वो वीडियो दिखाती हूं और फिर आगे की बात होगी।
ये वीडियो आप देखिए, इस वीडियो में क्या है? अगर पहले एक आम व्यक्ति की दृष्टि से आप देखिएगा, एक परिवार है, एक परिवार ने गणपति जी की स्थापना अपने घर में की। वो परिवार किसका है? वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का है, डीवाई चंद्रचूड़ का है। उनकी निष्पक्षता पर सवाल उठाए जा रहे हैं, क्यों? इसी वीडियो को लेकर। मात्र 28 सेकंड के वीडियो में, जिसमें एक परिवार की दृष्टि से आप देखिए, उन्होंने गणपति जी की स्थापना की है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें एक भक्त के रूप में दिखाई दे रहे हैं, जो खुद मराठी वेशभूषा में हैं, पूजा कर रहे हैं, आरती कर रहे हैं। क्या गलत कर रहे हैं? Chief justice of India D Y Chandrachud इस तस्वीर में हैं, गणपति पूजा का मौका है, लेकिन पूरी कहानी पॉलिटिक्स की बना दी गई है, राजनीति की बना दी गई है। दरअसल देश में गणपति उत्सव की धूम है। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ के घर पर भी गणपति पूजा का आयोजन किया गया। इसमें शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनके आवास पर पहुंचे। सीजेआई चंद्रचूड़, उनकी पत्नी कल्पना दास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत करते हैं। ठीक वैसे ही अगर आपने भी अपने घर पे गणपति जी की स्थापना की है तो आप अपने घर के दरवाजे खोलकर हर उस भक्त का स्वागत करते हैं जो गणपति जी की पूजा करना चाहते हैं, ऐसी इच्छा रखते हैं। प्रधानमंत्री भी एक ऐसे ही भक्त बनकर गए, गणेश भगवान की पूजा की, आरती की। इस दौरान आप देख सकते हैं सीजेआई की पत्नी कल्पना लगातार घंटी बजा रही क्योंकि आरती चल रही थी। हिंदू रीति रिवाज में आरती के दौरान घंटी बजाई जाती है, लेकिन इस पर राजनीति हो रही है, पॉलिटिक्स हो रही है। मात्र 28 सेकंड का ये वीडियो सियासी बवाल मचा चुका है। प्रधानमंत्री इस दिन पारंपरिक महाराष्ट्रियन लुक में क्या नजर आए? उन्होंने टोपी क्या पहनी, उन्होंने गणेश पूजा क्या कर ली, और चूंकि ये सीजेआई के घर में कर लिया इसलिए इतनी हाय तौबा हो गई कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आखिर सीजेआई के घर में गणपति पूजा करने क्यों चले गए, क्यों निष्पक्षता को लेकर सीजेआई के सवाल उठाए जाने लगे। प्रधानमंत्री ने नरेंद्र मोदी ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इसके बारे में लिखा। प्रधानमंत्री मोदी ने लिखा कि वो सीजेआई चंद्रचूड़ के आवास पर गणेश पूजा में शामिल हुए। इस दौरान उन्होंने भगवान श्री गणेश की प्रार्थना की, हम सभी को सुख समृद्धि और उत्तम स्वास्थ्य प्रदान करें, ऐसी विशेष भी उन्होंने की। चीफ जस्टिस के घर गणपति पूजा पर प्रधानमंत्री मोदी के जाने पर लेकिन विपक्ष को मिर्ची लग गई। संजय राउत ने एक के बाद एक दो ट्वीट किए, सीजेआई पर निशाना साधने लगे। उन्होंने लोगों को क्रोनोलॉजी समझाई। उन्होंने पहला पोस्ट डाला, मराठी में था ये पोस्ट। भैया क्रोनोलॉजी समझिए, यह संवैधानिक सरकार ऐसी ही चलती रहेगी। हे न्याय के देवता, क्या आप ये देख रहे हैं? इसके बाद संजय राउत ने एक और ट्वीट लिख दिया। उन्होंने लिखा, संविधान के घर को आग लगी घर के चिराग से।
ईवीएम को क्लीन चिट, महाराष्ट्र में चल रही संविधान विरोधी सरकार की सुनवाई पर साल से तीन साल से तारीख पर तारीख दी जा रही है, इसे लेकर सवाल उठा दिया। पश्चिम बंगाल बलात्कार मामले में सुमोटो हस्तक्षेप, लेकिन महाराष्ट्र रेप कांड का जिक्र नहीं करना। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल की जमानत पर तारीख पे तारीख, ये सब क्यों हो रहा है, क्रोनोलॉजी समझ लीजिए। फिर अंत में लिखते हैं भारत माता की जय।
गणपति उत्सव है, लोग एक दूसरे के घर में जाते हैं। प्रधानमंत्री अब तक कितने लोगों के घर में गए मेरे पास जानकारी नहीं है। दिल्ली में बहुत जगह पे गणेशोत्सव है, हमारे महाराष्ट्र सदन में है, महाराष्ट्र मंडल का है, होता है ना। लेकिन चीफ जस्टिस साहब के पास प्रधानमंत्री जी गए और प्रधानमंत्री जी और सर हमारे चीफ जस्टिस साहब ने एक साथ मिलकर आरती भी उतारी भगवान की। हमारी शंका इतनी है कि क्या ये संविधान के रखवालदार इस प्रकार से अगर राजनीतिक नेताओं से मिलते हैं तो लोगों के मन में शंका है। हमारी जो केस है महाराष्ट्र में, जो घटना बाह्य सरकार चल रही है और उसकी सुनवाई चंद्रचूड़ साहब के सामने चल रही है, तो हमें शंका है कि हमें न्याय मिलेगा, क्योंकि एक पार्टी है उसमें प्रधानमंत्री जी, जो हमारा मुकदमा चल रहा है उसमें पार्टी है केंद्र सरकार और केंद्र सरकार के मुखिया सर न्यायाधीश के सामने साथ आते हैं, घर में बैठते हैं। तो सर न्यायाधीश चीफ जस्टिस ने इस केस से अपने आप को अलग करना चाहिए, नॉट बिफोर मी करना चाहिए, क्योंकि एक पार्टी है प्रधानमंत्री इस मुकदमे में, उनके साथ उनके रिश्ते खुलेआम दिख रहे हैं और न्याय देने का जिम्मा जिस न्यायाधीश जी के ऊपर है उनके साथ उनका इस प्रकार का जो दोस्ताना और रिश्ता है, तो महाराष्ट्र के मन में कल एक शंका आ गई कि हमें न्याय मिलेगा ऐसा लगता नहीं।
तो ये दोस्ताना रिश्ता क्या संजय राउत नहीं बना सकते? गणपति जी की जब आरती हो तो आरती की थाली लेकर वो भी पहुंच जाए, क्या सीजेआई उनके सामने दरवाजे बंद कर देंगे? खैर, संजय राउत ही नहीं, देश की जानी मानी वकील इंदिरा जयसिंह ने भी सीजेआई पर सवाल उठा दिए। उन्होंने लिखा, Chief Justice of India has compromised the separation of powers between the executive and judiciary, lost all confidence in the independence of CJI. The S B, uh, SCBA must condemn this publicly displayed compromise of independence of the CJI from the executive. इसका मतलब यह है कि वो कहना चाह रही हैं कि सीजेआई ने कार्यपालिका और न्यायपालिका की शक्तियों के बंटवारे से समझौता कर लिया है। वो ये कह रही हैं कि सीजेआई की स्वतंत्रता पर से भरोसा उठ चुका है। उन्होंने कपिल सिब्बल को टैग करते हुए लिखा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को इसकी निंदा करनी चाहिए।
बीजेपी के संगठन महामंत्री बीएल संतोष ने इंदिरा जयसिंह का को जवाब दिया। उन्होंने एक के बाद एक दो पोस्ट किए। पहले पोस्ट में उन्होंने लिखा कि रोना शुरू हो गया। Civility, cordiality, togetherness, co-travelers in nation's journey are all an anathema to the left liberals. Also, it was not socializing but a devoted Ganpati Puja is very hard to digest. SBA is not a moral compass. Take deep breath once. वो यही नहीं रुके, उन्होंने बीएल संतोष ने एक और पोस्ट करते हुए कहा कि कल की एक पूजा और आरती देश भर के कई लोगों की नींद और सुबह की वॉक और चाय नाश्ता बिगाड़ चुकी है। बीएल संतोष का इशारा एंटी मोदी खेमे की ओर था। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर लॉयर प्रशांत भूषण ने चीफ जस्टिस और मोदी की तस्वीर पर सवाल उठाए, जजों की डिग्निटी की बात की और इसे जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट की अवहेलना बताया।
The code of conduct for judges had laid down that judges must maintain a, dig- a degree of aloofness which is consistent with the dignity of their office. Now, <clears throat> what uh, the Chief Justice has allowed in this case is the Prime Minister to visit him at a private religious function. Now, firstly, it's totally inappropriate for the Prime Minister to be visiting the Chief Justice for a private, at the Chief Justice's res- residence for a private, uh, event. And secondly, it is also inappropriate for the Prime Minister and the Chief Justice to display publicly, uh, a religious, a particular religious function, because the Supreme Court is also supposed to protect secularism. And therefore this was totally inappropriate, and in my view it's a violation of the Code of Conduct for Judges.
जब बात सेक्युलरिज्म की होती है तो क्या किसी व्यक्ति की निजता पर यह हमला नहीं है कि वो अपने घर में एक गणपति पूजा नहीं रख सकते? क्यों? क्योंकि वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। खैर, प्रशांत भूषण हो, ये तमाम नेता हो, इंदिरा जयसिंह हो, वो बड़े कानूनविद हैं, वो बेहतर बताएंगे इस बात पर। विरोधी मोदी की चीफ जस्टिस के घर पर प्रधानमंत्री मोदी के गणेश वंदना पर सवाल उठा रहे हैं, तो राज्यसभा सांसद मनन मिश्रा विरोध को बेतुका बता रहे हैं। बीजेपी से राज्यसभा के नवनिर्वाचित सांसद का कहना है कि ऐसी बातों पर ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है।
सर, लगातार कई जो सीनियर लॉयर्स हैं और जो विपक्ष के नेता हैं वो खासतौर से ये जो प्रधानमंत्री सीजीआई के घर पहुंचे उसको लेकर तमाम तरीके के सवाल उठा रहे हैं, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
कई सीनियर वकील नहीं, कई सीनियर वकील नहीं, इक्के दुक्के सीनियर वकील, हैंडफुल ऑफ लॉयर्स जो दो चार हमेशा बोलते रहते हैं, आप भी जानते हैं, कोई भी मुद्दा हो अच्छा या बुरा, बोलना उनका काम है। तो इसका ना कोई हमारे देश की जनता कोई नोटिस लेती है, ना ही हमारे 25 लाख वकील उसका नोटिस लेते हैं, और जो बुद्धिजीवी वर्ग है वो कोई नोटिस नहीं लेता है। देखिए, एक सोशल फंक्शन गणपति की पूजा, तो उसमें अगर प्रधानमंत्री जी हमारे जाके उन्होंने एक पूजा कर लिया, ये सोशल और रिलीजियस फंक्शन था। इसका हमारे आर्टिकल 50 के तहत जो सेपरेशन ऑफ पावर्स की बात हो या कोई पॉलिटिकल मीटिंग की बात हो, किसी जजमेंट को इन्फ्लुएंस करने की बात, ऐसी कोई बात तो है नहीं। बेकार की बात को इतना ज़्यादा इन लोगों ने तूल दे दिया है।
इंदिरा जयसिंह जो है, इसके अलावा प्रशांत भूषण, इन लोगों ने लगातार इस तरह के।
इनके अलावा आप कोई नाम नहीं ले पाएंगे, चूंकि यही दो तीन नाम हैं जो ये सब करते हैं। और जो सुप्रीम कोर्ट के बार एसोसिएशन के लोग, हमारे जैसे लोग, हम लोग मजे लेते हैं कि देखें ये कितना बोल लेते हैं। इसका कोई सीरियसली नोट नहीं लेता है इन लोगों का। इनके मन मुताबिक कोई निर्णय नहीं होगा सुप्रीम कोर्ट से या किसी पर्टिकुलर जज को भी। अब तो ये जजेज को भी अटैक कर रहे हैं, तो बहुत बड़ा अन्याय हो गया, बहुत बड़ा पहाड़ टूट गया, और सरकार के विरुद्ध हो गया तो ये चुप हो जाए, कुछ नहीं बोलेंगे।
कांग्रेस और उद्धव ठाकरे की पार्टी ही नहीं बल्कि लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी भी विरोध की रेस में शामिल हो गई। आरजेडी का कहना है कि अगर ये पर्सनल कार्यक्रम था तो ऐसे मौके पर कैमरा लेकर जाने की क्या जरूरत थी।
अस्सी में जब इंदिरा जी चुन के आई तो उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेटरी मैसेज किया था इंदिरा जी को। बाकी जजेस ने एक्सेप्शन लिया कि ये हमारा काम नहीं है। देखिए, इंडिपेंडेंस ऑफ एवरी इंस्टीट्यूशन ये सिर्फ थ्योरेटिकल चीज नहीं है, ये दिखना भी चाहिए। गणपति पूजा में ये बहुत ही व्यक्तिगत है, आप कैमरा लेके जा रहे हैं, मैसेज असहज करता है, मेरा सिर्फ इतना कहना है। बाकी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बहुत बड़े आदमी हैं, प्रधानमंत्री जी भी छोटे नहीं हैं, बहुत बड़े आदमी हैं। अब उन लोगों ने अगर संवैधानिक व्याख्या के बावजूद ये तस्वीर पब्लिक डोमेन में रिलीज की तो मैं क्या ही कहूँ।
विरोधी सवाल उठा रहे हैं तो बीजेपी की तरफ से भी करारा जवाब आया। आज ओडिशा से बीजेपी सांसद संबित पात्रा ने मनमोहन सरकार की याद दिलाई, इफ्तार पार्टी का जिक्र किया।
सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस से अगर देश के प्रधानमंत्री मिलते हैं उस पर आप आपत्ति करते हैं, और वहां अमेरिका जाके इल्हान ओमर से मिलते हैं उस पर आपत्ति नहीं है। जो पीओके के साथ खड़ा है जो देश को बेचना चाहता है, जो हिंदुस्तान के विपरीत बुद्धि रखती है, उसके साथ मिलने से कोई आपत्ति नहीं है। चीन के राष्ट्राध्यक्ष प्रीमियर से मिलते हैं, शी जिनपिंग जी के साथ गुफ्तगू करते हैं और एमओयू चोरी चोरी चुपके चुपके देश को बेचने का करते हैं, उससे आपको आपत्ति नहीं है। जॉर्ज सोरोस से रात के अंधेरे में मिलकर भारत को टुकड़े टुकड़े में बांटने की कोशिश करते हैं, उससे आपको आपत्ति नहीं है। और देश के चुने हुए प्रधानमंत्री, देश के चुने हुए राष्ट्रपति, चुने हुए इनडायरेक्टली, और अगर सीजेआई, इन लोगों के बीच में इंटरेक्शन होता है तो आपको उससे आपत्ति होती है। ये कैसे आपत्ति हो सकती है? मुझे बहुत आश्चर्य लगता है और मुझे लगता है कि मुझे आईना दिखाना चाहिए। मुझे ऐसा भी समझ है कि शायद यह आपत्ति चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और प्रधानमंत्री के मिलने से नहीं है, यह आपत्ति गणपति पूजा से है। और स्वाभाविक है, chief justice of India Maharashtra से आते हैं, गणपति जी की उन्होंने उपासना रखी, उन्होंने बहुतों को बुलाया होगा और सभी गए होंगे। मगर जिस प्रकार से पहले डॉक्टर मनमोहन सिंह बतौर प्रधानमंत्री इफ्तार की पार्टी रखते थे, क्या उसमें चीफ जस्टिस नहीं आते थे? जब इफ्तार पार्टी में चीफ जस्टिस और प्रधानमंत्री मिल सकते हैं और बैठ सकते हैं, गुफ्तगू कर सकते हैं, they can break breads together, उस समय जब एक टेबल पर बैठ के दोनों की बात हो सकती है, वह भी एक त्योहार है, यह भी एक त्योहार है। दोनों त्योहारों के बीच यह पार्थक्यता क्यों है?
कहीं गणेश उत्सव को लेकर राजनीति है तो कहीं गणेश उत्सव के दौरान साजिश है। जी हाँ, कुछ दिन पहले गुजरात की सूरत में गणपति पंडाल पर पथराव हो गया था। बिना किसी उकसावे के पंडाल पर हमला किया गया, जिसके बाद सूरत में तनाव की स्थिति पैदा हो गई थी। अब कर्नाटक में भी लगभग वैसा ही देखने को मिला। यहाँ पर मांड्या जिले में क्या हुआ वो तस्वीरें आपके सामने है। बीती रात गणपति प्रतिमा विसर्जन के दौरान भारी बवाल हुआ। भगवान गणपति का जुलूस जब एक मस्जिद के सामने पहुंचा तो उस पर पथराव शुरू हो गया। देखते ही देखते बवाल इतना बढ़ा कि उपद्रवियों ने आगजनी कर दी, गाड़ियों में तोड़फोड़ कर दी, दुकानों को आग के हवाले कर दिया। ये सब कुछ पुलिस थाने के पास हुआ। भीड़ कितनी बड़ी थी वो भी आप देखिए। पत्थरबाजी का विरोध भी किया गया। हिंदू समाज के लोगों का गुस्सा भड़क उठा तो जो प्रदर्शन था वो तोड़फोड़ में तब्दील हो गया। ये आठ तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। जुलूस पर जो पथराव हुआ उसकी नाराजगी को लेकर बड़ी संख्या में हिंदू एकत्रित हो गए। हिंसा के बाद यहाँ पर तनाव का माहौल था।
आइए मैं आपको बताती हूँ कि इसकी शुरुआत कैसे हुई। दरअसल मांड्या के नागमंगला के इलाके में एक युवक जो वहां के इस इलाके के लोग थे, वो गणेश विसर्जन के लिए जुलूस निकाल रहे थे। जैसे ही ये जुलूस मेन रोड पर बनी हुई एक मस्जिद के पास से गुजरा तो मस्जिद की ओर से पथराव शुरू हो गया। मुस्लिम समुदाय के लोगों पर पथराव का आरोप है, जिसके बाद अफरा तफरी मच गई। हालात पर काबू पाने के लिए पुलिस ने फिर बल का प्रयोग किया। पथराव से गुस्साए हिंदू संगठनों से जुड़े हुए लोग थाने के बाहर पहुंच गए और विरोध प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। इसी के बाद हालात बेकाबू होते चले गए। उपद्रवियों ने दुकानों में तोड़फोड़ की, गाड़ियों में आग लगाई, दुकानों को निशाना बनाया गया, लोगों को निशाना बनाया गया, जिसकी तस्वीरें मैं आपके सामने रखने जा रही हूं। गणपति जुलूस के दौरान ये पूरी साजिश थी।
कर्नाटका का मंड्या अपने गन्ने की मिठास के लिए जाना जाता है, लेकिन अब यहाँ पर सांप्रदायिकता की एक कड़वाहट भी देखने को मिल रही है। आप देखिए किस तरह से हम फिलहाल मौजूद हैं नागमंगला, जहां पर ये पूरी घटना हुई, उसके बाजार स्ट्रीट में ये एक फुटवेयर की दुकान है जिसको आग के हवाले कर दिया कुछ उपद्रवी तत्वों ने। आप देखिए पूरी की पूरी दुकान में जितना भी सामान यहाँ पर है वो पूरी तरह जलकर खाक हो गया है। हमारे साथ बरकत हैं, वो इस दुकान के मालिक हैं। बरकत, क्या हुआ, कैसे हुआ, आपको कब पता चला कि आपकी दुकान के साथ ऐसा हादसा हुआ?
हमें नौ बजे इधर था, इधर नौ बजे घर को चले गए, इधर पूरा गलाटा होता बोल के गलाटा हो, अभी हमें घर के गए बाद दस घंटे के बाद इधर पूरा अंगार डाले, पूरा भी आग डाला, पूरा आग डाला पूरा भी। हाँ,
कितना नुकसान हुआ आपको?
कम से कम दस लाख के पूरा हुआ पूरा भी, दस लाख ग्यारह लाख के करीब पूरा भी।
यहाँ से पुलिस स्टेशन से बिल्कुल बगल में है, पैदल जा सकते हैं, उसके बाद भी लोगों ने यहाँ पर आपकी दुकान को आग लगा दी।
आग लगा दिया पूरा, बहुत आदमी आते भीड़ पुलिस कम था पूरा भी, तो हाँ, भीड़ ज़्यादा थी।
पुलिस कम थी, भीड़ ज्यादा
हाँ, उसके लिए क्या करना हुआ नहीं उसको कुछ भी।
मांड्या में उपद्रवियों ने किस कदर कहर ढाया, कैसे दुकानों में लूटपाट को अंजाम दिया, सब कुछ सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुका है। देखिए उपद्रवी किस तरह दुकानों के अंदर घुसकर गाड़ियों में तोड़फोड़ कर रहे हैं। बाइक को दुकान से बाहर निकालकर उसमें तोड़फोड़ की जा रही है। उन पर पुलिस या प्रशासन का कोई खौफ नहीं है। उपद्रवियों ने कई दुकानों में तोड़फोड़ की, उन्हें आग लगा दी। यहां तक कि फायर ब्रिगेड की गाड़ियां जब तक कि आग पर काबू पाती तब तक सारा सामान जलकर खाक हो चुका था। जिन दुकानों में आग लगाई गई, जो दुकानदार हैं वो ये कहते हैं कि ये साजिशन आग लगाई गई है।
यहाँ से पुलिस स्टेशन कह सकते हैं बस चंद कदमों की दूरी पर है नागमंगला टाउन पुलिस स्टेशन, जहां पर प्रोटेस्ट हुआ था। और उसके बाद आप देखिए एक बैंगल स्टोर है, फैंसी स्टोर है। यहाँ पर इस फैंसी स्टोर के जो मालिक हैं आसिफ, वो भी हमारे साथ हैं। आसिफ, क्या हुआ यहाँ पर, आपको कब पता चला कि आपकी दुकान में तोड़फोड़ हो गई?
सर हमको 10 बजे, लगभग 10 बजे, साढ़े दस बजे था, तभी फ़ोन आया कि आपका दुकान जला दिया बोल के। तभी भी हम फ़ौरन, हमारा घर पास में ही है, तो फ़ौरन भाग के आया। जब तक फायर ब्रिगेड आया, फायर ब्रिगेड जलाने तक पूरा दुकान जल चुका था सर। हर चीज़ पूरा फना हो गया है। अभी जो फायर ब्रिगेड मारा ना, तो मेरा चूड़ी भी क्या होता, पेंटेड आता है, वेलवेट आता है, तो उसको मैं ठीक भी नहीं कर सकता। पानी।
मांड्या में कल रात बहुत बवाल हुआ, उसके बाद पुलिस एक्शन में आ गई। अभी तक बावन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार किए गए लोगों में हिंदू और मुस्लिम दोनों पक्ष हैं। प्रशासन ने मांड्या के नागमंगला इलाके में धारा एक लगा दी है और एक साथ पांच से ज्यादा लोगों के जमा होने पर भी रोक है। साथ ही भारी संख्या में पुलिस को इलाके में तैनात किया गया है। मांड्या में पुलिस के एक्शन का असर भी दिखाई दे रहा है। आज मांड्या के नागमंगला इलाके में शांति है, लेकिन पुलिस एक्शन का साइड इफेक्ट भी देखने को मिला। पुलिस थाने के सामने एक जगह पर हिंदू और मुस्लिम समुदाय की महिलाएं धरना देती हुई दिखाई दी। मात्र कुछ मीटर की दूरी पर दोनों समुदाय के लोग पुलिस पर दबाव डालने के लिए डटे हुए दिखाई दिए। हिंदू और मुस्लिम समुदाय की औरतों का आरोप भी एक ही जैसा था। मुस्लिम महिलाओं का कहना था कि कल बवाल के बाद पुलिस घरों से उनके लोगों को जबरन उठाकर ले गई, जबकि ये लोग बेकसूर हैं। वे लोग बवाल के वक्त घर पर ही थे, उनका आगजनी पथराव से कोई लेना देना नहीं है। कुछ ऐसा ही कहना हिंदू महिलाओं का भी है। ये पुलिस पर दबाव बनाने की रणनीति के तौर पर देखा जा सकता है, इसलिए चाहे दोनों समुदाय हो, हिंदू हो या मुस्लिम, दोनों ही घरों की महिलाओं को अब आगे कर दिया गया है।
गाँव के जिम्मेदार हैं वो कमेटी के, उनको लेके गए हैं, वो जाते भी नहीं। हाँ, हस्बैंड, हमारे हस्बैंड
क्या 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 लेके गए?
इरशाद पाशा का बोल को
क्या कहा पुलिस वालों ने, क्या कहा?
क्या भी नहीं है, चलो चलो घर तोड़ को दरवाजा चलो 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 अब तुम्हें जोड़ में आना को बोले नहीं, क्या भी कर को नहीं, कहीं को जाना को बोल को हमारे नौशो बोले नहीं आना सोच को, को बोल को खींच ले को नीचे ले ले जब मैं बोली तो भी मेरी बात भी नहीं, बच्चे बोलते बच्चे इनको पत्थर उठा को मार नहीं मार डालती बात करे तो।
तब ये जब यह हंगामा यहाँ पर हुआ था तब आपके शौहर कहाँ पर थे?
घर में थे।
टाउन पुलिस स्टेशन के बाहर ये मुस्लिम महिलाएं जमा हुई हैं और लगातार पुलिस से ये शिकायत कर रही हैं कि उनके जितने भी मेल मेंबर थे घर के वो आरोपी नहीं थे, लेकिन ज़बरदस्ती उन्हें उठाकर ले जाया गया। एक तरफ आप ये भी देखिए, यहाँ पर जो हाँ, हिंदू लड़के जिन्हें उठाया गया है इस पूरे मामले के बाद, उनकी जो माताएं बहनें हैं वो यहाँ पर प्रोटेस्ट कर रही है। उन लोगों को यहाँ से ले जाया गया था कि CCTV Footage में उनकी तस्वीरें देखी जाएगी, अगर मिलान नहीं हुआ तो छोड़ दिया जाएगा, लेकिन बावजूद उसके इतना समय बीत गया है।
मांड्या में फिलहाल हालात काबू में है। कल के बवाल के बाद आज हिंदूवादी संगठनों ने मांड्या बंद का ऐलान किया था, लेकिन इस दौरान कोई अप्रिय वारदात नहीं हुई। मांड्या पुलिस ने आज बताया कि कल गणपति विसर्जन के दौरान आखिर क्या हुआ था। मांड्या के एसपी के मुताबिक गणपति विसर्जन के दौरान मस्जिद के सामने जुलूस के पहुंचने पर बवाल की शुरुआत हुई और फिर जुलूस पर पत्थर चले। जहां बवाल चल रहा था पुलिस थाना उसके बहुत नजदीक है, इसलिए तुरंत तुरंत मौके पर भी पहुंच गई। वहां पर पुलिस ने लाठीचार्ज करके भीड़ को यहां से खदेड़ दिया, लेकिन पुलिस की लाठीचार्ज से गुस्साए लोग पुलिस थाने पर पहुंच गए और वहां पर हंगामा करने लगे। पुलिस ने फिर जब लाठीचार्ज किया तो भीड़ बेकाबू हो गई। इसके बाद आगजनी और तोड़फोड़ शुरू हो गई।
तो साढ़े सात बजे को ये इंसिडेंट शुरू हो गया। एक मस्जिद है, वो मस्जिद का उधर जाने का वक्त कुछ लोग जमा हुआ था उधर। उस समय ये प्रोसेशन वाले ये भी जय श्री राम बोल के कुछ स्लोगन्स शुरू कर दिया। उस समय दोनों का बीच में कुछ अल्ट्राकेशन हुआ। उस समय हमारा पुलिस जो भी इधर लोकल पुलिस इंस्पेक्टर थे और बाकी स्टाफ थे, वो थोड़ा लाठी चार्ज करके उसको पूरा दोनों को डिस्पर्स कर दिया।